तो गाइस आज मैं बात करूंगा तो कॉंजरिंग यूनिवर्स की टाइम लाइन के बारे में इस वीडियो को बनाने का मेरा में मकसद यह था कि कोरोना वाइरस चल ला है सभी घर पर बैठे हुए है और देन मावल डीसी स्टार वार्स के अलाव अभी और भी यूनिवर्स हैं जो की काफी जादा कमाल के और अच्छी है अगर आप हॉरर लाइन में जाना चाते हो हॉरर मुवी पसंद करते हो तो मेरा सबसे पहले सजिशन रहेगा कि आप कॉंजरिंग यूनिवर्स देखो इस यूनिवर्स की स्टार्टिंग हुई थी 2013 से और ये यूनिवर्स अभी तक चलता आ रहा है और इस यूनिवर्स में आपको काफी कमाल की होरर मुवी देखने को मिलेंगी जिसमें कि मैं बात करूं कॉंजरिंग का पहला पार्ट जो कि बहुत ही जादा अच्छा था और देन आप उसे देखके 100% डरोगे और इसका सबसे बड़ा रीजन है क्यों क्योंकि ये स्टोरी रियल की है जी हाँ गाइस आपने सई सुना ये सारी की सारी स्टोरी स्रियल की है कुछ मूवीज मैं बनाकर एडिटिंग करके दिखाया गया है जिससे कि लोगों को थोड़ा इंटरेटिंबेंट भी हो जिससे कि मूवीज में थोड़ा इंटरेश्ट आए और थोड़ा साउंड एफेक्ट डाले जाए जो कि बहुत ही कमालगी होते है तो गाइस इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया जिससे कि आप फेनी सुपर हीरो की दुनिया से निकलके अगर आप और कुछ भी देखोगे तो आपको अच्छा लगेगा तो Concerning Universe की Time Line में काफी मूवी रिलीज होई है जिनके अगर आप Releasing Water से देखोगे तो आपको समझ में नहीं आएगी क्योंकि उनके अंदर की जो स्टोरी है उन में येर अलग-लग टैप के दिखाए गई है जो की एक दूसरे से करेक्ट नहीं होती है पर आगर आप इस वीडियो को देखके Time Line के According देखोगे तो आपको इजिली ये यूनिवर्स समझ में आएगा तो गाइस वीडियो को पूरा देखेगा जाते से ज़्यादा शेयर करिएगा और लाइक करिएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस यूनिवर्स को और आते हैं सबसे पहले मूवी पर यानि कि इस यूनिवर्स में सबसे पहले मूवी आती है Time Line के अनुसार वो है The Nun The Nun को देखने के बाद आपको लगेगा कि इस दुनिया में भूत भी होते हैं और इसी मूवी से शैतान की उत्पत्ती हुई थी जिसने आने वाले टाइम में पहुत ज़्यादा परिशान करा उसके बाद इस यूनिवर्स में दूसरी मूवी आती है The Annabelle Creation ये मूवी रिलीज हुई थी 2017 में उसके बाद इस सीरीज में आते हैं थर्ड मूवी Annabelle ये मूवी रिलीज हुई थी 2014 में ये Annabelle का पहला पार्ट है आप सोच रहे होंगे कि ये आगे पीछे क्यों है भाई ये ही तो टाइमलाइन का फंडा है इसको अगर टाइमलाइन के अनुसर देखोगे न यूनिवर्स को तो मज़ा आ जाएगा अब आते हैं इस टाइमलाइन में फोर्थ मूवी The Consuling ये गाईज इत्ती डरामनी मूवी है कि आप देखोगे तो हैरान हो जाओगे ये मूवी पहुती ज़्यादा अच्छी है और इसका हिंदी नेम है शापित इस्तरी तो मूवी को देखना जरूल उसके बाद आते हैं The Consuling 2 ये मूवी रिलीज हुई थी 2016 में जोकि भूती कमाल की मूवी है और देन रियल की स्टोरी है आप खुद देखोगे तो हैरान हो जाओगे उसके बाद आते हैं अब upcoming movies के बारे में तो Consuling 3 जोकि इस साल रिलीज होगी 2020 में अगर coronavirus के चलते डिले नहीं हुई उसके बाद अगली movie आती है Untitled The Nun ये second part है पर इसका year confirm नहीं है के ये movie कब रिलीज होगी जैसी कोई update आएगा तो हम अपने YouTube चैनल पर प्रोवाइट कर बादूँगा उसके बाद अगली movie आती है The Crooked Man अब Crooked Man कौन है अगर आप पूरा universe देख लोगे तो आपको इसली समझ में आ जागा इसके उपर एक अलग से officially movie बन नहीं है और इसका भी releasing date confirm नहीं है तो गाइस ये है The Concerning Universe का fully sega और fully update timeline और इसके अलाब अब अगर आपके मन में कोई confusion है तो मुझे comment section में बताए या फिर मेरे को instagram पर आप message करें मैं आपको fully इसकी detail list बता दूँगा और आपको ये wall paper HD में चाहिए timeline का तो मेरे telegram को join कर लीजिए जैसे कि मैं आपको telegram पर ये बाइ